गुड बॉर्निंग, स्टुडेंट में हिंदी सब्जेक्ट की टीचर अजना मिश्रा, आज में ब्याकर में चंद के बारे में बताऊंगी चंद, चंद किसे कहते हैं? काब के प्रभाव को लयुक्त, संगीतात्मक, स्रभवस्थित और नियोजित करता है चंद वद्ध होकर भाव अधिक प्रवापशाली, अधिक धिगराही और इस्ठाई हो जाता है चंद काब को इस्तमर्ण योग बना देता है चंद के प्रतेक चरण में बर्णों का क्रम, अथवा, मातराओं की संख्या निश्चित होती है अब इसके बाद में है मातरा, मातरा किसे कहते हैं? मातरा भेद से बर्ण दुर प्रकार के होते हैं कौन-कौन से हिरस और दीर्ग हिरस में सोता है छोटा और दीर्ग में सोता है बड़ा वर्ण के उच्चारण काल में जो समय लगता है उसे मातरा कहते हैं कहने का आत्त पर ये है की वर के उच्चारण यानि की बोलने में जितना समय लगता है उसे कहते है मातरा कहते हैं अब इसमें है लगू का चिन लगू में सोता है छोटा इसकREAM कांट टू करेंगे इसको क्या कहते हैं मात्राइ कहते हैं अब इसके बाद में है यती यती क्या चीज़ है यती को ब्राम कहते हैं क्या कहते हैं ब्राम छंद के प्रतियक चरणों में उच्चारण करते समय मध्या अंत में जो ब्राम होता है उसे यती कहा जाता है रिपीट छंद के प्रतेक चरणों में उच्चारण करते समय मद्ध या अंत में जो बिराम होता है उसे यती कहा जाता है यानि कि हम लोग बिराम लगाते हैं उसको यती कहते ही हैं इसके बाद में अगला टॉपिक है आपका पाध्या चरण इसे क्या कहते हैं चंद में प्राया चार पंक्तियां होती है चंद में क्या होती है चार पंक्तियां होती है पंक्तिया मिस लाइन चंद की एक पंक्ति का नाम पाद है और इसी पाद को उस चंद का चरण कहा जाता है पहले और तीसरे चरण को बिशम तथा दूसरे और चोथे चरण को सम चरण कहती है छंद में प्राहा चार पंक्तियां होती है और चंद की एक पंक्ति का नाम पाद होता है इसी पाद को उस छंद का चरण कहा जाता है पहले और तीसरे चरण को बिशम तथा दूसरे और चौथे चरण को सम चरण कहते हैं चंद के प्रकार चंद तीन प्रकार के होते हैं चंद कित्रे प्रकार के होते हैं तीन प्रकार के पहला है वर्णिक दूसरा है मात्रिक और तीसरा है मुक्त पहला कौन सा हो गया वर्णिक, दूसरा हो गया मात्रिक, तीसरा हो गया मुक्त इसमें क्या है कि आपके स्लेवर्स में वर्णिक है वर्णिक के पार्ट है स्रोठा और रोला, वो ही आपके स्लेवर्स में है स्रोठा, स्रोठा किसे कहते हैं देखिए इसमें कहते हैं कि स्रोठा यह दोहे का उल्टा होता है स्रोठा क्या होता है दोहे का उल्टा इसके प्रथम एवं तिर्थी चरण में ग्यारा ग्यारा मात्राएं तथा दुतिये एवं चत्थूर्थ चरण में तेरे तेरे मात्राएं होती हैं रिपीट सोठा यह दोहे का उल्टा होता है इसके प्रथम एवं तिर्तिय चरण में ग्यारा-ग्यारा मात्राएं तथा दुतिय एवं चत्थूर्त चरण में तेरे-तेरे मात्राएं होती है इसमें उधारन भी दिया गया है जो सुमरत सिद्ध होई गन नायक करवर वदन करहु अनुग्रै सोई बुद्ध रास सुह गुन सदन इसमें जो एस लगा हुआ है वो टू का काउंट होगा और जिसमें एक लगा हुआ है वो वन का काउंट होगा है तो किस को जो में ऐस है और सुम में वन कहने का थक पर हिए जित्रीव eyeballsFr होती है तो ऊनमें वन आता है और जो मात्राय होता है जिसमें बडए बड़ी की मात्रा होती है उपे बरिआ होती हो उनमें एसका आता है तो इसमें फाम बंढ़ा हो र develops स्क्राश एक नाइन टेन एलेवन फर्स्ट में हो गया आपका 11 मात्राएं सेकेंड में आपके हो गई 13 मात्राएं क्योंकि पहला चरण ही हो गया दू-ती चरण में 13 हो गई और तीसे चरण में 11 मात्राएं हो गई और चौथ चरण में 13 मात्राएं हो गई यह आपका हो गया स्रोठा सोठा क्या होता है दोहे का पुल्टा होता है अब इसके बाद में है रोला रोला यह सम्मात्रिक छंद है रोला क्या है यह सम्मात्रिक छंद है इसमें चार चरण होते हैं और प्रत्रेक चरण में 24 मात्राइं होते हैं और 13 मात्राओं पर यती होता है दुबारा देखो कहते हैं कि इसमें रोला यह है सम्मात्रिक छंद है रोला कैसा है? सम्मात्रिक छंद सम्मात्रिक छंद है इसमें चार चरण होते हैं और प्रत्यक चरण में 24 मात्राइं होती है और 13 मात्राओं पर यती होती है अब उधारण में है अब इसमें कहते हैं कि गोव तो इसमें दोनों में एक एक मत्रा आ गई अब इसमें पापे बड़ा है इसमें एसा गया और इसमें पीपर छोटी मत्रा है तो इसमें क्या वन वन काउंट हो गया तो आप इसमें देखो एक दो तीन चार पांच छे साथ आर्ट नौ दस ग्यारे बारा तेरे चौदे पंदर सोले सत्रा अठारा उन्नीज वीश एकिस इसमें 22 थेश चोविस तो इसमें प्रत्य चरण में क्या होगा 24 मात्राएं होंगी और 11 और 14 मात्राओं पर क्या होगा यती होगा इसे कहते हैं रोला में स्लेवर्ण में केवल सोठा और रोला ही है और यह सारा आपको रिटिन वर्क ही करना है Thank You